जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं UNIQ MEDICINE यूट्यूब चैनल। और गाइज आज की इस वीडियो में हम AmbrodilLX syrup के मेडिकेशन के बारे में बात करेंगे। दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे कि AmbrodilLX syrup डॉक्टर के द्वारा किन पेशेंट को दिया जाता है और कौन से ऐसे पेशेंट होते हैं जिनको इसका यूज़ करवाया जाता है, इस सिरप के क्या-क्या बेनिफिट्स यानी कि फ़ायदे पेशेंट को होते हैं और ये मेडिसिन, ये सिरप जो है किस तरह से फ़ायदा करता है, कौन-कौन से पेशेंट इसको ले सकते हैं। तो गाइज इस वीडियो में ये सारी चीज़ें हम सीखने वाले हैं। वीडियो में लास्ट तक आप बने रहिए, वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखते रहिए और साथ ही पहली बार चैनल पर आए हैं, नए गेस्ट हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। दोस्तों AmbrodilLX syrup एक कॉम्बिनेशन मेडिसिन है। इसको कॉम्बिनेशन इसलिए कहा गया है क्योंकि इसके अंदर अलग-अलग तरह की जो मेडिकेशन है उनके कॉम्बिनेशन से इसको बनाया गया है। दोस्तों इसके अंदर लीवोसाल्बुटामोल सल्फेट है, एम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड है और साथ ही गुआफिनेसिन एक्सपेक्टोरेंट है। तो गाइज ये तीन अलग-अलग जो साल्ट हैं, जो मेडिसिन है, उनको मिलाकर, उनको मिक्स करके इसको कंपोज किया गया है। 100 एम एल की इसकी दोस्तों पैकिंग है और ये आर एक्स यानी प्रिस्क्रिप्शन वाली मेडिसिन है, तो कभी भी बिना डॉक्टर की सलाह से नहीं लेनी है। चलिए गाइस जान लेते हैं इसके क्या-क्या बेनिफिट्स होते हैं इस AmbrodilLX syrup के। तो गाइस इसके अगर हम बेनिफिट्स को समझें, इनके बेनिफिट्स को देखें तो ये एक कॉम्बिनेशन मेडिसिन है जिसका जनरली यूज़ किया जाता है खांसी के लिए। तो दोस्तों जब किसी भी पेशेंट को खांसी हो जाती है, खांसी मेनली दो तरह की होती है, एक सूखी खांसी और एक गीली खांसी मतलब बलगम वाली खांसी, जिसको इंग्लिश में वेट कफ कहा जाता है और सूखी खांसी को ड्राई कफ कहते हैं। तो दोस्तों दोनों ही तरह की खांसी में काफ़ी असरदार है और साथ ही जिनको खांसी में बलगम आता है यानी म्यूकस निकलता है, खांसी रुक रुक कर आती है, बहुत ज़्यादा आती है और रात में दिन में थोड़े थोड़े समय के इंटरवल पर खांसी आती है, तो ऐसे पेशेंट के लिए काफ़ी अच्छी मेडिसिन है। दोस्तों इसके अलावा जब किसी को सर्दी कफ कोल्ड हो जाता है तो उस समय क्या होता है कि पूरा रेस्पिरेटरी जो सिस्टम होता है वो जाम हो जाता है, जो विंड पाइप होते हैं वो बंद होने लगते हैं, साथ ही जो म्यूकस है वो नाक के अलावा विंड पाइप और लंग्स में जो है इकट्ठा हो जाता है। तो गाइज इस म्यूकस को बाहर निकालने का काम करती है ये मेडिसिन और म्यूकस को आसानी से निकाल सके इसके लिए इसमें जो एक्सपेक्टोरेंट है ये म्यूकस को यानी बलगम को पिघलाकर उसको पतला करता है और उसको बाहर निकालने का काम करता है। तो गाइज इसके अलावा जो नाक बंद हो जाती है, नेजल कंजेशन हो जाता है, विंड पाइप यानी जो श्वास नली है वो बंद होने लगती है और पेशेंट को ब्रीथ करने में भी समस्या आने लगती है। बहुत ज़्यादा जब बलगम जकड़ जाता है यानी बहुत ज़्यादा म्यूकस इकट्ठा हो जाता है विंड पाइप में या लंग्स में, तो उस समय पेशेंट को सांस लेने में भी तकलीफ होती है, तो इस समस्या को दूर करता है। दोस्तों साथ ही जब बहुत ज़्यादा कफ कोल्ड होने लगता है पेशेंट को तो क्या है, नाक बहने लगती है, कुछ पेशेंट में नाक इतनी बहती है कि लगातार नाक बहने से उनके जो नॉस्ट्रिल्स हैं वो छिलने लगते हैं, वहाँ पर जलन होने लगती है और साथ ही नाक बहते बहते नाक लाल हो जाती है, रनी नोज हो जाती है, साथ ही आंखों से पानी निकलता है, आंखों से पानी गिरने लगता है, बहुत सारी छींकें आती हैं, लगातार स्नीजिंग होती है और इसके अलावा आंखों में खुजली होने लगती है, मतलब इचिंग ऑफ आई की प्रॉब्लम होती है, तो इस समस्या को भी ठीक करने का काम करती है ये मेडिसिन। दोस्तों इसके अलावा खांसी को कम करती है, म्यूकस को थिक करती है, उसको लूज करती है जिससे कि म्यूकस आसानी से बाहर निकल सके। और साथ ही एलर्जिक सिम्टम्स जब हो जाते हैं, जैसे कि थ्रोट का इरिटेशन हो जाता है, नोज का इरिटेशन हो जाता है, तो उसको भी ठीक करती है। दोस्तों इसके अलावा जब भी इस तरह का सिरप आप लेते हैं तो आपको जो है ध्यान रखना है कि अगर गले में खिचखिचाहट है, थ्रोट का इन्फेक्शन या इरिटेशन हो रहा है, तो उस समय आपको थ्रोट को गार्गल करना है हल्के गुनगुने पानी से नमक डाल के। और दोस्तों ये एक एंटी हिस्टामाइन मेडिसिन भी होती है जो कि एलर्जिक सिम्टम्स को दूर करने का काम करती है। तो गाइज ओवरऑल अगर हम बात करें, इसकी एक शब्द में बात करें तो किसी भी तरह की खांसी को ठीक करने के लिए बहुत ही असरदार मेडिसिन है और साथ ही साथ जो एलर्जिक सिम्टम्स होते हैं सर्दी खांसी के दौरान उनको भी ठीक करती है। तो ये इस मेडिसिन के बेनिफिट्स हो गए दोस्तों। समझ लेते हैं इसकी डोज क्या रहती है। तो गाइस डोज के केस में मैं हमेशा आपको बताता हूँ कि कभी भी डोज आपको खुद से नहीं लेनी है, क्योंकि ये तो शेड्यूल एच प्रिस्क्रिप्शन वाला ड्रग है, ये कोई ओटीसी प्रोडक्ट की तरह यूज नहीं किया जा सकता है। बट सामान्य तौर पर जानकारी के हिसाब से हम देखें तो एडल्ट में जो इसकी डोज होती है वो पाँच से दस एम एल सुबह और शाम ली जाती है, दिन में दो बार, और बच्चों के लिए दो से चार एम एल तक इसकी डोज दी जाती है। दोस्तों बच्चों में इसका यूज पाँच साल से ऊपर बारह तेरह साल तक के लिए किया जाता है। तो ये इसकी डोज होती है। और गाइस जो छोटे बच्चे होते हैं उनके लिए इसके ड्रॉप आते हैं, तो ड्रॉप का जो कॉम्पोजिशन होता है वो अलग होता है। गाइज यहाँ हम अगर इसका कंपोजिशन देखें तो हर एक पाँच एम एल का जो कंटेन है, मान लीजिए अगर कोई पाँच एम एल डोज लेता है तब उसको लीवोसाल्बुटामोल सल्फेट मिलता है वन एम जी की मात्रा में, साथ ही एम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड मिलता है थर्टी एम जी की मात्रा में और गुआफिनेसिन मिलता है फिफ्टी एम जी की मात्रा में। दोस्तों ये सभी इंडियन फार्माकोपिया को फॉलो करते हुए इसको कंपोज किया जाता है। साथ ही इसमें flavoured syrup base quantity sufficient मिलाए जाते हैं जो कि इसकी क्वांटिटी को बल्कि करते हैं, यानी बढ़ाने का काम करते हैं। और साथ ही दोस्तों इसके अंदर जो फ्लेवर्ड सिरप बेस होते हैं वो ये जो मेडिसिन होती है इसके बिटर टेस्ट को, यानी इसके कड़वे टेस्ट को मास्क करने के लिए, यानी छुपाने के लिए इनका यूज किया जाता है। दोस्तों इसका कलर पॉनक्यू फोर आर है। ये सारी चीजें इंडियन फार्माकोपिया को फॉलो करती हैं। दोस्तों डोज जैसा कि मैंने आपको बताया आपके फिजिशियन बताएंगे, क्योंकि फिजिशियन जो है प्रेजेंट में पेशेंट की क्या कंडीशन है उसको देखते हैं, उसको डायग्नोज करते हैं और उसी के अकॉर्डिंग डोज को कैलकुलेट करके प्रेस्क्राइब करते हैं। गाइज ये रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क कंपनी है और ये अरिस्टो फार्मास्यूटिकल्स के द्वारा बनाई गई मेडिसिन है, तो अरिस्टो काफ़ी पॉपुलर कम। दोस्तों इसको स्टोर करना है आपको 25 डिग्री से नीचे के टेम्परेचर पर, यानी बहुत ज़्यादा गर्मी नहीं होनी चाहिए, फ्रिज में आपको नहीं रखना है, बच्चों की पहुंच से दूर रखना है और मेडिसिन को यूज़ करने से पहले अच्छी तरह से हिला लेना है। और दोस्तों यूज़ करने के बाद बॉटल को टाइटली क्लोज करके एक सेफ जगह में आपको रखना होता है। दोस्तों जान लेते हैं इसके साइड इफेक्ट। तो साइड इफेक्ट की अगर हम बात करें तो इस मेडिसिन को लेने के बाद हो सकता है कुछ पेशेंट के अंदर साइड इफेक्ट आ सकते हैं, उनमें कुछ अनडिजायरेबल इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं। दोस्तों जैसे कि बात कर लें, इस मेडिसिन को लेने के बाद पेशेंट का एब्डोमेन अपसेट हो सकता है, यानी पेट खराब हो सकता है, उनको डायरिया दस्त वगैरह की प्रॉब्लम हो सकती है, हेडेक हो सकता है, सर में दर्द हो सकता है, रैशेज आ सकते हैं स्किन पर और साथ ही मसल्स के क्रैम्प आ सकते हैं, तो ऐंठन मरोड़न हो सकती है मसल्स में। और इसके अलावा दोस्तों कोई अलग साइड इफेक्ट आते हैं पेशेंट को तो उनको ध्यान रखना चाहिए कि अगर मेडिसिन किसी भी तरह से नुकसान दे रही है तो मेडिसिन का फर्दर यूज़ ना करें, मेडिसिन को लेना रोक दें और अपने डॉक्टर से सलाह करें और डॉक्टर की सलाह से नेक्स्ट फर्दर जो भी ट्रीटमेंट होता है उसको लें, जिससे कि किसी तरह की समस्या ना हो। दोस्तों अगर हम बात कर लें इसके एमआरपी और एक्सपायरी सेक्शन की, तो आप यहाँ देख सकते हैं कि इसका जो मैन्युफैक्चरिंग है 2021 का है और इसकी एक्सपायरी 2022 की है। तो गाइस कभी भी आप मेडिसिन लेते हैं मैन्युफैक्चरिंग एक्सपायरी जरूर चेक कर लिया करें ताकि आप कोई ख़राब मेडिसिन लेकर ना आए। तो ये 83 रुपीज़ में आपको मेडिकल स्टोर से ले सकते हैं और इसके अलावा आप ऑनलाइन अगर इसको मंगाते हैं तो बहुत सारी वेबसाइट हैं जो कुछ डिस्काउंट करके आपको ये सिरप दे सकती हैं। दोस्तों जान लेते हैं कुछ एक सेफ्टी टिप्स। अगर आप इस तरह की मेडिसिन यूज़ करते हैं तो आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है। तो सेफ्टी टिप्स क्या है कि जब भी आप इस मेडिसिन को लेते हैं तो डॉक्टर की सलाह से लें और जितनी डोज डॉक्टर बताते हैं वो आप एक फिक्स समय पर लें। डोज को वेरिएट ना करें, समय को आगे पीछे ना करें, मतलब फिक्स समय पर लेते हैं तो क्या है कि मेडिसिन अपना कंप्लीट एक्शन करती है, कंप्लीट ट्रीटमेंट लगता है तो पेशेंट जल्दी जल्दी ठीक होने लगता है। दोस्तों इसके अलावा इस मेडिसिन को लेने के साथ आपको ठंडी चीज़ों का यूज़ नहीं करना है, मेडिसिन को लेने से पहले अच्छी तरह से हिलाना है। और गाइज अगर कोई ब्रेस्ट फीडिंग लेडी यानी दूध पिलाने वाली माता बहनें ले रही हैं या जो प्रेग्नेंट हैं वो ले रही हैं तो वो एक बार अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर करें, क्योंकि इसके अंदर जो कंटेन है वो हो सकता है उनको किसी तरह से नुकसान कर दे। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है। मेडिसिन को जब भी लेते हैं तो अल्कोहल वगैरह का यूज़ बिल्कुल नहीं करना है दोस्तों, और इसको लेने के बाद ड्राइव भी नहीं करना है। तो कुछ क्या होता है कि कभी कुछ पेशेंट में इसको लेने के बाद उनको सुस्ती आने लगती है, नींद जैसी फील आती है, तो इससे क्या है कि ड्राइव करते हैं तो कुछ खतरा हो जाता है। तो गाइज ये सारी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है।
दोस्तों अब जान लेते हैं इस मेडिसिन का सब्सटीट्यूट क्या होगा। मान लीजिए अगर मेडिकल स्टोर पर ये मेडिसिन नहीं मिल पाती है तब आपको क्या करना है। तो दोस्तों इसका जो सब्सटीट्यूट है वो सॉल्विन एल एस सिरप है। मतलब आप सॉल्विन एल एस सिरप भी इसकी जगह पे ले सकते हैं, क्योंकि उसके अंदर भी ये सेम कॉम्पोजिशन होता है और मेडिसिन सेम फायदा करती है। तो गाइज ये थी इस AmbrodilLX syrup के बारे में एक जानकारी। आशा करता हूं दोस्तों वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी, वीडियो अच्छा लगा होगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है तो इस वीडियो को फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप पर शेयर कीजिए ताकि आपके अपने रिलेटिव्स और दोस्तों को भी ये जानकारी मिल सके। और साथ ही दोस्तों चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि ऐसे ही आपको जानकारी वाले वीडियो समय-समय पर मिलते रहें। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि कभी भी सेल्फ मेडिकेशन ना करें, अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें, सेफ रहें। मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो में। जय हिंद।